नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अरुणाचल प्रदेश और असम, इन दोनों राज्यों के बीच में जो सीमा विवाद है उसको लेकर एक डिस्ट्रिक्ट लेवल की कमेटी का गठन किया गया है। तो अब वो कैसे इन दोनों राज्यों के बीच में जो सीमा का विवाद है उसको कैसे दूर करने की कोशिश की जाएगी, इन तमाम बातों को इस वीडियो में कवर करेंगे। और केवल असम का अरुणाचल प्रदेश के साथ ही नहीं, इस जहां पर आप नॉर्थ ईस्ट के काफी सारे स्टेट देखते हैं, चाहे वो नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, इन सब के साथ असम का कहीं ना कहीं विवाद चल रहा है। इन तमाम बातों को हम देखेंगे और देश के अंदर कहां पर किन किन राज्यों के बीच में जो सीमा विवाद है उनको भी हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आपको कुछ भी लिखने का नहीं है, ऐसा सोचे कि सर हमें कुछ लिखना पड़ेगा, आपको इस तमाम बातें लिखी लिखाई मिल जाएंगी पीडीएफ के रूप में। कहाँ मिलेगी पीडीएफ? तो टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अरुणाचल प्रदेश और असम ने क्या किया है कि उनके देश, उनके राज्य के बीच में जो, अ, सीमा विवाद है उसको दूर करने के लिए इन दोनों राज्यों की सरकारों ने यहाँ पर एक जिला स्तरीय समिति यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी को गठन करने का निर्णय लिया है। अब ये समिति क्या करेगी, इन दोनों राज्यों का ऐतिहासिक, ऐतिहासिक जो है परिप्रेक्ष्य, जो जातीयता है, निकटता है, लोगों की क्या इच्छा है, प्रशासनिक सुविधा, इन तमाम बातों को ध्यान में रखते हुए ये काफी लंबा एक मुद्दा है जहां पर ये सीमा विवाद चलता आ रहा है। ये सर्वेक्षण यानी कि सर्वे करेगी और एक कहीं ना कहीं कंस्ट्रक्टिव आइडिया प्रस्तुत करेगी कि इस तरीके से शायद यहां पर इन दोनों राज्यों के बीच में सीमा विवाद को सुलझाया जा सकता है। तो यहां पर डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी का गठन कर दिया गया है। ओके, अब बात करें कि देश में कहां-कहां पर सीमा विवाद चल रहा है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो हम पढ़ रहे हैं असम और अरुणाचल प्रदेश, इनके बारे में भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर मैप भी है। ये हो गया हमारे सामने असम और यहाँ पर ये देखिए ये हो गया अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में आपको पता है कि ब्रह्मपुत्र नदी एंट्री करती है, इसको दिहांग कहा जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को। जब वो असम में आती है तो असम में उसको ब्रह्मपुत्र नाम दिया जाता है। तो एक ये चीज आपको ध्यान रखनी, ये रही आपके सामने, ये ब्रह्मपुत्र नदी हो जाती है। क्लियर। तो असम में से आप देखेंगे तो ऊपर अरुणाचल प्रदेश हो गया, यहाँ पर नागालैंड में मणिपुर, मेघा, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, यानी सभी के सभी जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है वो असम के साथ लगते ही लगते हैं। तो असम का सभी के साथ विवाद बना हुआ है, अभी धीरे धीरे आपको सब पता चलेगा। देखिए असम और अरुणाचल प्रदेश क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ 804.10 किलोमीटर की एक अंतर्राज्यीय सीमा के साझा करते हैं। 1987 के अंदर क्या था, अरुणाचल प्रदेश राज्य बना था और पारंपरिक रूप से इसके निवासियों की कुछ भूमि जो है असम को दे दी गई थी। अब यहां पर इनमें विवाद होने लगा कि जो जमीन असम को दी गई है वो एक्चुअल में हमारी है, ये बात बोली अरुणाचल प्रदेश वालों ने।
तो यहाँ एक त्रिपक्षीय समिति की सिफारिश की गई थी। उन्होंने कहा था कि जो जमीन अरुणाचल प्रदेश की असम को दे दी गई है तो एक काम करते हैं ना कि कुछ हिस्सा, कुछ क्षेत्र जो है वो असम का अरुणाचल प्रदेश को दे देते हैं। लेकिन ये मुद्दा काफी ज्यादा गर्मा गया, दोनों जो है राज्य यहाँ पर न्यायालय की शरण में भी गए, लेकिन यहाँ पर कोई भी सॉल्यूशन निकल कर नहीं आया। इसके अलावा असम का मिजोरम के साथ भी आपको विवाद देखने को मिलेगा। देखिए, मिजोरम एक स्टार्टिंग में एक केंद्र शासित प्रदेश मतलब यूनियन टेरिटरी था। जब यहाँ कभी ये असम का एक राज्य हुआ करता था और जिला हुआ, जिला हुआ करता था और इस जिले को अलग करके यूनियन टेरिटरी बनाया गया था, बाद में इसको राज्य बना दिया गया था। और मिजोरम की, मिजोरम की सीमा जो है वो असम के कछार, हेलाकांडी और करीमगंज, करीमगंज से में लगती है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना मिजोरम, मिजोरम ये रही, हेलाकांडी होगी, कछार होगी और करीम बाजार, तो इन, इन जिलों की जो है और सीमा जो है वो किसके साथ लगती है, मिजोरम के साथ लगती है। इसके अलावा क्या हुआ यहाँ पर, मिजोरम चाहता है कि जो बाहरी जो प्रभाव है अपने अपने जो राज्य हैं उनके आदिवासियों की वो रक्षा करें। तो यहाँ पर 1875 में एक इनर लाइन परमिट जो यहाँ पर लागू किया गया था मिजोरम के लिए, तो वो कहता है कि उसके अकॉर्डिंग जो है हम अपनी एक बाउंड्री बनाना चाहते हैं। असम कहता है कि नहीं, हम उसके अकॉर्डिंग नहीं, बल्कि आज की डेट में जैसे नए आधुनिक रूप से हम जिलों के बीच में या राज्यों के बीच में सीमा बनाना चाहते हैं। ये असम का कहना है कि निर्धारण हो तो बाद वाली सीमाओं के अनुसार किया जाए, असम, असम का कहना है। मिजोरम का कहना है नहीं, हम तो 1875 में जैसी बाउंड्री बनाई गई थी हम उसके अकॉर्डिंग जाना चाहते हैं। तो ये दोनों के बीच में विवाद यहाँ पर चल रहा है। असम और नागालैंड के बीच में भी विवाद है। 1963 में नागालैंड के गठन के बाद से ही दोनों राज्यों के बीच में विवाद शुरू हो गया था। दोनों राज्य असम के गोलाघाट जिले के मैदानी इलाके के बगल में एक छोटा सा गांव है मेरापानी को अपना दावा करते हैं। गोलाघाट अगर आप देखें ना तो ये गोलाघाट हो गया, ये नागालैंड हो गया, और यहाँ पर, यहाँ पर एक गांव आता है उसका नाम है मेरापानी। यहाँ पर नागालैंड का कहना है कि ये मेरा है, असम का कहना है ये मेरा, तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में विवाद इसको लेकर चला हुआ है। 1960 के दशक में यहाँ पर काफी सारी झड़पें भी हुई थी इस क्षेत्र को लेकर, हिंसक झड़पें हुई थी यहाँ पर। अब इसके अलावा असम और मेघालय का भी यहाँ पर विवाद है, करीब एक दर्जन। आप यहाँ पर देखेंगे ना मेघालय, तो यहाँ देखिए अब कितने सारे जो क्षेत्र हैं असम के वो मेघालय के साथ सीमा साझा करके बैठे हैं। तो यहाँ पर इसका विवाद तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा, क्योंकि एक दर्जन से ज्यादा क्षेत्रों की पहचान की गई है जो विवाद जो है वो मेघालय के साथ चल रहा है असम का। क्लियर।
अब इसके अलावा असम का हमने नॉर्थ ईस्ट में देख लिया, हमारे उत्तर भारत के अंदर भी काफी सारे क्षेत्र ऐसे आपको मिल जाएंगे जो सीमा विवाद में हैं, जैसे हरियाणा और हिमाचल प्रदेश, दोनों राज्य जो हैं वो एक तरीके से सीमा साझा करते ही करते हैं। तो यहाँ पर पंचकुला के पास एक क्षेत्र आता है, उस क्षेत्र का नाम है परवाणु। तो हरियाणा का कहना है कि वो जो है जमीन वो हमारी है और उसके ऊपर हिमाचल प्रदेश दावा करके बैठा हुआ है, कब्जा करके बैठा हुआ है, ये हरियाणा ने आरोप लगा रखा है। तो इन दोनों राज्यों के बीच में इस परवाणु क्षेत्र को लेकर एक सीमा विवाद चला हुआ है। इसके अलावा लद्दाख और हिमाचल प्रदेश के बीच में भी है। देखिए लद्दाख और हिमाचल प्रदेश जो केंद्र शासित प्रदेश सुरचू क्षेत्र पर अपना दावा करते हैं, जो लेह मनाली राजमार्ग से यात्रा करने वालों के लिए बहुत प्रमुख बिंदु है। ये क्षेत्र जो है वो हिमाचल प्रदेश के लाहौल और स्पीति जिले और लद्दाख के लेह जिले के बीच स्थित है। तो इसको लेकर लद्दाख और हिमाचल बीच हिमाचल प्रदेश के बीच में भी विवाद है। और सबसे बड़ा विवाद मैं कह सकता हूं कि महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच में आज की डेट में भारत में जो चल रहा है सीमा विवाद, वो है एक बेलगाम को लेकर। बेलगाम एक्चुअल में कर्नाटक में आता है, लेकिन यहाँ पर जो लोग हैं वो मराठी बोलते हैं और कुछ लोग यहाँ पर मरा कन्नड़ लैंग्वेज भी यूज करते हैं। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो मराठी बोलते हैं, मराठी बोलने वालों का कहना है कि हमें जो है वो महाराष्ट्र के अंदर शामिल किया जाए, लेकिन कन्नड़ भाषा वाले कह रहे हैं कि नहीं, हम तो कर्नाटक के पास ही रहेंगे। तो इसको लेकर काफी ज्यादा विवाद ये बहुत ज्यादा सुर्खियों में बना रहता है। अब यहाँ पर यह क्षेत्र अंग्रेजी अंग्रेजों के समय बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन 1956 में राज्यों के पुनर्गठन इसे कर्नाटक में शामिल किया गया था। अब बात करें कि इतने जो अंतर्राज्यीय हम देखते हैं सीमा विवाद में क्यों अनसुलझे रह गए हैं, और सबसे बड़ी बात कि सर ये हरियाणा हो गया, हिमाचल प्रदेश परवाणु क्षेत्र को लेकर है, तो अगर एक राज्य दूसरे राज्य को अपनी जमीन दे भी देता है तो उससे फर्क क्या पड़ जाता है, क्योंकि है तो देश एक ही ना, कोई ये तो नहीं है कि हमने किसी बाहरी देश को दे दिया है, रहेगी तो हमारे देश में। तो यहाँ पर ये लोग इस चीज को क्यों नहीं समझ पा रहे हैं? तो आप सबसे बड़ा अगर आप इसका रीजन जानेंगे तो आपको याद होगा कि 1953 में पहला राज्य बना था हमारे देश के अंदर भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश, तेलुगु भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश बना था। और आंध्र प्रदेश को इतनी आसानी से नहीं बन गया था, उसके लिए बहुत लंबा प्रोटेस्ट चला था। पोटी श्रीरामुलु जी, उनकी डेथ हो गई थी बावन दिन के अनशन के बाद, मतलब कि इन ये भूख हड़ताल पे बैठे थे, इनकी मौत हो जाती है क्योंकि बीमार हो जाते हैं काफी ज्यादा। तब यहाँ पर इनकी मौत के बाद हिंसा और ज्यादा भड़क गई थी। ये कह रहे थे कि हमें तेलुगु भाषा के आधार पर हमारा एक अलग राज्य चाहिए। तो सरकार को, जेवीपी कमेटी थी उस वक्त, वहां पर सरकार को क्या था, झुकना पड़ा था और यहाँ पर एक राज्य बनाना पड़ा था आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर। और जैसे ही राज्य बना भाषा के आधार पर तो काफी सारे राज्य फिर खड़े हो गए कि हमको भी हमारी भाषा के आधार पर एक राज्य बनाना है, चाहे वो पंजाब की बात कर लो, चाहे महाराष्ट्र और गुजरात की बात कर लो, और भी काफी सारे राज्य बनने स्टार्ट हुए। तो आप देखेंगे तो हमारे देश में एडमिनिस्ट्रेशन के आधार पर कम, मतलब कि प्रशासनिक सुविधा के आधार पर कम, बल्कि भाषा के आधार पर राज्य बने, एक क्षेत्रीय पहचान के ऊपर वहां पर राज्य बने, तो लोगों का जुड़ाव बहुत ज्यादा है अपने क्षेत्र से, अपनी भाषा से। तो वो नहीं चाहते कि हमारी भाषा या हमारा जो क्षेत्र है वो हम किसी दूसरे को दे दें। वो ये नहीं समझेंगे कि, कि वो एक ही देश का हिस्सा है, वो किसी किसी दूसरे को दे नहीं रही है, वो अपने ही देश में रह जाएगा। तो यहाँ पर एक तरीके से देखा जाए तो ये शुरुआत बहुत पहले से ही हो गई है और ये शायद आने वाले टाइम में बहुत हार्ड होगा इस चीज को रिजोल्व करना कि यहाँ पर क्षेत्र जो है वो किसी दूसरे देश के पास नहीं, अपने ही देश में जा रहा है। तो इस चीज को सुलझा लेना चाहिए प्यार से बैठकर। तो यहाँ पर आप देखेंगे राज्यों का पुनर्गठन आयोग 1956, जहां पर प्रशासनिक सुविधा पर आधारित था कि भी प्रशासनिक सुविधा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हो, लेकिन काफी हद तक एक भाषा और एक राज्य का विचार इसमें आपको मिलेंगे। और एक दूसरी बात यहाँ पर आपको मिलेगी भौगोलिक जटिलता, यानी जो ज्योग्राफिकल कॉम्प्लेक्सिटी मिलेगी कि यहाँ पर आप जो भी आप राज्य देखेंगे ना, इन क्षेत्रों में जहां नदियां, पहाड़, जंगल कई जगह पर दो राज्यों में फैले हुए हैं, तो यहाँ सीमा सही ढंग से चिन्हित नहीं की गई है। तो यहाँ इनको नहीं पता कि किस आ, मतलब कि किस नदी को पार करने के बाद दूसरा राज्य शुरू हो रहा है या किस जगह को पार करने के बाद कौन सा राज्य स्टार्ट हो रहा है, तो ये अभी डिसाइड नहीं है। देखिए, औपनिवेशिक, जब हमारे देश के अंदर अंग्रेजों का शासन हुआ करता तो औपनिवेशिक मानचित्रों ने असम के जो बाहर पूर्वोत्तर के बड़े बड़े इलाकों को, यानी जो घने जंगल थे, उनको ऐसे ही छोड़ दिया था, अनएक्सप्लोर्ड था, वहां पे कहा ही नहीं था ये किसके अंडर आएंगे, तो उनको ऐसे ही छोड़ दिया गया। अधिकांश भाग के जो स्वदेशी समुदाय अकेले रह गए थे। प्रशासनिक सुविधा के लिए फिर यहां पर जरूरत पड़ी तो उन्होंने सीमा खींच डाली। 1956 में सीमांकन ने विसंगतियों का समाधान नहीं किया। 1956 में जो आप देखेंगे कि राज्यों का पुनर्गठन आयोग बनाया गया था, तो वहां पर जो प्रॉब्लम आ रही थी उसको वैसे का वैसा छोड़ दिया गया, उसको सुलझाने की कोशिश नहीं की गई। अब बात करें असम से जो राज्य अलग किए गए थे, 1963 में नागालैंड, 1972 में मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर और 1987 में अरुणाचल प्रदेश। जब ये अलग बनाए गए थे तभी उसी वक्त जो भी सीमा विवाद है उनको अलग कर देना चाहिए था या उनको रिजोल्व कर दिया देना चाहिए था, लेकिन तब नहीं किया गया, ये तभी का तभी वैसा रह गया, उस वक्त ध्यान नहीं दिया गया। आज की डेट की अगर बात करूं, अभी आपने सुना होगा चंडीगढ़ को लेकर काफी ज्यादा विवाद हो गया। चंडीगढ़ जो था वो पंजाब की राजधानी हुआ, मतलब कि पंजाब की स्टार्टिंग से ही राजधानी थी। शिमला उनको टेम्पररी थी, फिर बाद में यहाँ पर मतलब कि जब देश आजाद नहीं हुआ था तो पंजाब की राजधानी लाहौर हुआ करती थी। लाहौर से उन्होंने टेम्पररी बेस पे शिमला की थी, शिमला से फिर यहाँ पर चंडीगढ़ को इसको बसाया था। और हरियाणा को जब कहा गया था कि एक अलग राज्य बना था कि आपको पांच साल का टाइम दिया जाएगा कि आप अपने लिए एक अलग से राजधानी बना लीजिए, लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया। आज भी उस चंडीगढ़ को लेकर पंजाब और हरियाणा के बीच में आज भी लड़ाई चल रही है। पंजाब उधर से अपना रिजोल्यूशन निकाल रहा है कि चंडीगढ़ हमें पूर्ण रूप से सौंप दी जाए। तो यहां पर आप देखेंगे ना कि रिजोल्व स्टार्टिंग से हो जाना चाहिए तो बेटर रहेगा, लेकिन वो बढ़ते बढ़ते इतनी मतलब चीज इतनी ज्यादा खतरनाक हो जाती है कि बाद में उसको उसको सोल्व करने के लिए कमेटी बनाओ, अपना टाइम वहां पर लगाओ, तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है।
अब आगे की राह क्या है? देखिए, राज्यों के बीच जो सीमा विवाद है, वास्तविक सीमा स्थानों को कैसे हम कर सकते हैं रिजोल्व, कि आप सैटेलाइट मानचित्र का यूज करिए। आप बताइए कि इतना क्षेत्र जो है वो यहाँ पर इस राज्य को जाएगा, इतना इस राज्य को जाएगा, और यहाँ पर आपको एक अंतर्राज्यीय काउंसिल यानी कि इंटरस्टेट काउंसिल बनानी होगी। ये इंटरस्टेट काउंसिल जो है वो आर्टिकल 263 के तहत 63 के तहत बनाई जा सकती है, संविधान इसकी इजाजत देता है। जो क्या करेगी, जो भी विवाद है वहां पर वो सलाह देने की, सभी राज्यों के लिए सामान्य विशेष विषयों पर चर्चा करने और बेहतर नीति बनाएगी और उसकी सिफारिश करेगी कि भाई इसके आधार पर दोनों राज्यों के बीच में जो सीमा विवाद है उसको दूर किया जा सकता है। इसी तरह सामाजिक और आर्थिक नियोजन, सीमा विवाद, अंतर्राज्यीय परिवहन आदि से संबंधित मामलों को प्रत्येक क्षेत्र में राज्यों के लिए सामान्य चिंता मामलों पर चर्चा करने के लिए एक क्षेत्रीय परिषदों को पुनर्जीवित करने की जरूरत है। क्षेत्रीय परिषद मतलब कि जो जोनल काउंसिल है, जो किसी राज्य के अंदर, जो एक राज्य हो गया, यहां पर कोई जोनल काउंसिल है तो यहां पर इनको बनाना चाहिए। इनका भी राय बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप क्या सोचते हैं, आपको कैसे रिजोल्व करना है। इन सब तमाम बातों को अगर करेंगे, एक cooperative federalism, cooperative cooperative federalism का अगर हम ये सिस्टम अपनाएंगे तो शायद आने वाले टाइम में ये सीमा विवाद सुलझ सकता है। अब भारत में हम देखते हैं कि अनेकता में एक एकता का प्रतीक है। हालांकि एकता को मजबूत करने के लिए केंद्र और राज्य सरकार दोनों को सामने आना होगा और एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को बढ़ावा देना होगा। और ऐसा नहीं है कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म मतलब कि सबको एक साथ मिलकर काम करना होगा, सबकी सुनी जानी चाहिए वहां पर। ऐसा नहीं कि केंद्र सरकार ने कह दिया कि हाँ भाई इसकी मतलब पावर तो है केंद्र सरकार के पास आर्टिकल थ्री के तहत, कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल थ्री के तहत चाहे तो भारत सरकार ये कह सकती है कि इतना क्षेत्र जो है वो असम का है तो वो असम का ही होगा, कोई कुछ कर भी नहीं सकता। एक साधारण बहुमत चाहिए होता है, वो पास कर देंगे और ये यहाँ पर कुछ भी नहीं हो सकता। नागालैंड को कहेंगे आपका क्षेत्र इतना है तो इतना है। तो ऐसा नहीं करने के बावजूद आप वहां पर उन लोगों से बात करिए, वहां पर जोनल काउंसिल बनाइए, इंटरस्टेट काउंसिल बनाइए, ताकि जो भी सीमा, जो भी विवाद है उसको सही से रिजोल्व किया जा सके। क्योंकि आने वाले टाइम में मे भी अगर सरकार ने ऐसा कर दिया बिना किसी से पूछे तो आने वाले टाइम कठिन हो सकता है। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो भी विवाद है, आपको जितना भी हमारे देश के अंदर सीमा विवाद चल रहा है अलग-अलग राज्यों को लेकर, वो समझ में आ गया होगा। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भाई शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी, क्योंकि ये सब करने से, ये तीन चीज़ें करने से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और अच्छे से अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश और करता हूँ, अभी भी अच्छी बना रहा हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही है। Thank you for watching this video.